हालो और विल्कम फैंट्स, माइक्रोसोफ एक्सल सिखने के सिरीज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ, सबसे पहले उन लोगों का धन्यवाद जो जिन लोगों ने मेंबर्शिप ली है और फायदा उनको मिलेगा, तो अगर आप भी हमसे कुछ एक्स्ट्रा सिखना च देख सकते हैं, यहां पर यह कुछ नंबर लिखे हुए हैं, अब यह नंबर ही हैं, अगर आप इनको डेट में करणवर्ट करना चाहते हैं तो आप यहां से जा सकते हैं, जनरल पर और फिर यहां पर मिल जाता है आपको शौर्ट डेट, तो यह डेट का फॉर्मिट यहां पर आगया लेकिन ये बिल्कुल भी उल्टा सीधा आया हुआ है, सही से नहीं आया हुआ है, देख सकते हैं अगर इसको मैं लांग डेट में कनवर्ट कर देता हूँ, ये देखें, ये जो सन आया हुआ है, ये बिल्कुल भी सही नहीं आया हुआ है, तो इसके लिए हमें क्या करना है correct way क्या है correct तरीका क्या है इसको सही से करने का यहां पर मैं आपको दिखाता हूँ एक तरीका यहां पर लगा लिजेगा text का formula बहुत easy है बहुत आसान है और यहां से उस value को select कीजिए क्योंकि drop down मिल जाता है आपको excel में excel में drag and drop मिल जाता है drop down level की drag and drop वाला option आपको मिल जाता है और drag and drop कराने से आपका काम बहुत ही ज्यादा आसान हो जाता है तो यहां पर comma लगाता हूँ comma लगाने के बाद यहां पर double it comma में दो बार zero और यहां पर आपको back slash forward slash का प्रियोग करना है तो यहां पर मैं लगा देता हूँ back slash forward slash कुछ इस तरीके से फिर दो बार आपको zero type करना है फिर लगाई यह back slash forward slash और यह लगा करके चार बार आपको zero लिखना है यह लिख दिया correct date आपको दिख रही है ठीक है और अगर आप इसको drag करवाते हैं तो आपको हर जगा correct date ही मिलेगी देख सकते हैं उमीद करता हूँ कि बात समझ में आई होगी है अब यहां पर आप देखें यह date जो है यहां पर जैसे मैंने इसको रखा यहां पर automatically date create हो गया अब यहां पर मालेजे कुछ और कर देते हैं तो यहां पर कुछ इस तरीके से आगया क्योंकि यहां पर हमने सही से order लगा लेता हम ओके सो थैंक यू फर वाचिंग इस वीडियो